मस्कार दोस्तों ऐसी मेरी परम्पिता परमात्मा से प्रातना है कि आप सब सुखियों, सवस्थों, मस्थों और मज़े में हों आज मैं आपकी सेवा में एक निया वीडियो लेकर हाजिद हुआ हूँ वीडियो शुरू करने से पहले आप से बिनमर बिंती है कि अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना और मेरा वीडियो लाइक वैर शेयर कर देना चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जातक की कुंडली में जिस भाव में केतू भिराजमान होते हैं जिस घर में केतू पड़े होते हैं उससे पांच घर आगे का जो घर होता है उससे सबंदित बस्तूओं का जातक को बहुत लाब मिलता है अपने जीवन में शर्ट यह है कि वो उससे सबंदित बस्तूओं का जो भी कारे करे उसको टौप सिक्रेट रखे किसी को ना बताए बैसे तो मैं प्रतेक भाब में के तू बिराजमान हो उससे पांच में भाब का फल साथ ही साथ पताऊंगा कि अगर के तू लगन में हो तो उससे पांच में घर कौन सा बनेगा अगर दूसरे भाब में हो उससे पांच में घर कौन सा बनेगा फिर भी आप एक बार समझ ले मान लिजे के तू तू तीसरे घर में है तो उससे पांच में बाब बनेगा जा एक लिख लिए दो तीन चार पांच अगर तीसरे घर में है तो उससे पांच में बाब बनेगा साथ मा अगर मान लिजे दसमे घर में है तो जा एक लिख लिए दो तीन चार पांच तो उससे पांच में घर बनेगा दूसरा वैसे इस वीडियो में आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो मैं प्रतेक भाब में केतू और उससे पांच में घर कौन सा बनता है वो मैं बताऊंगा पहले आप जे समझ लें कि कुंडली में केतू शुब कैसे होते हैं देखिए बहुत से इस तरह के जोग बनते हैं जिसके कारण केतू कुंडली में शुब हो जाते हैं मजबूत हो जाते हैं एक तो के तू आठमी राशी में पड़े हो जा नोमी राशी में पड़े हो इन दोनों राशियों में अच्छा फल देते हैं कुछ बिदवानों का मत है कि के तू बरिष्टिक राशी जानि आठमी राशी में उच्चिके होते हैं कुछ विद्वानों का माता कि नोमी राशी जानी धनु राशी में उच्छिके होते हैं मगर अनुभब में जे आया है कि जे इन दोनों राशियों में अच्छा फ़ल देते हैं इसके इलावा ब्रस्पती की जो दूसरी राशी या मीन इसमें भी अच्छा फ़ल देते हैं शुकर के घार में दूसरी राशी में और साथमी राशी में इसमें भी जे अच्छा फ़ल देते हैं इसके इलावा के तू पर ब्रस्पती की दृष्टियों जा ब्रस्पती के साथ पढ़े हो तो बहुत अच्छा फल देते हैं और अगर के तू शुक्कर के घर में पड़े हो माल ये जहां पड़े हो जहां पड़े हो जह शुक्कर का घर हो गया और इनके साथ शुक्कर आ जाए तो अतीव शुब फल का रख उस घर के फल को बहुत ही बड़े लाबल पर देते हैं इसी तरह ब्रस्पती अपने घर में पड़ा हो और उसके साथ केतु आ जाए जासे जहां केतु है जहां ब्रस्पते भी विराज मानो अपने घर का तो भी उस घर के जो फल होता है उसको बहुत बड़ी मात्रा में उसका बहुत शुब फल देते हैं और केतू भी शुब हो जाते हैं केतू केंदर में पड़े हो और उनके साथ तिकौन का मालिक आ जाये जैसे केतू मालीजिये जहां पड़े हो जे दो तिकौन गारा है एक जे वाला तिकौन का गारा है एक जे वाला इनके साथ मालीजिये सूरे आ गया जा इनके साथ नोमेगार का मालिक ब्रसपती आ गया तो भी केतु शुब हो जाते हैं इन सब स्थीतियों में केतु कुंडली में शुब हो जाते हैं तो भाई यह तो हमने चर्चा की केतु कुंडली में शुब कैसे होते हैं अब आगे बात करेंगे केतु की दिरिष्टियों की, देखिए जासे देव गुरू ब्रसपती की तीन दिरिष्टियों होती हैं, पांचमी, सातमी और नौमी, इस तरहे केतु की भी तीन द्रिष्टियां होती हैं, पांचमी, सातमी और नोमी, मगर जो केतु की पांचमी द्रिष्टि होती है, वो शुब फाल देने में सक्षम होती है, केतु शुब पढ़ा हो, उसकी पांचमी द्रिष्टि शुब फाल देने में सक्षम होती है, केतु की दृष्टी और ब्रस्पती की दृष्टी में अंतर जय है कि ब्रस्पती की दृष्टी जिस भाव पर पढ़ती है उस भाव से सबंदित जो भी कारे होते हैं वो बहुत जल्दी हो जाते हैं बिना किसी बिगन के हो जाते हैं मगर केतु की दृष्टी जिस भाव पर पढ़ती है, उस भाव के कारे होते तो बहुत शांदर डंग से हैं, बहुत अच्छे डंग से होते हैं, मगर भाई थोड़े से बिगन बादाओं के बाद होते हैं, क्यूं? क्यूंकि केतु की जो गतिया वो वक्रिया, केतु कोई अस्तित्तव तो हा ही नहीं, जासे मंगल एक ग्राः, एक पिंदा, बुद्ध एक ग्राः, शुक्र एक ग्राः, उसी तरह केतु कोई ग्राः तो हा नहीं, जा एक कालप्रिक ग्राः, एक imaginary planet नोर साजे, इनकी जो गतिया वो हमेशा बक्रियातिया, अब हम अपने मुद्दे पर आते हैं कि किस भाव में केतु हो, उससे पांचमा भाव कौन सा बनेगा और केतु क्या फ़ल देगा सबसे पहले लगन से ही शुरू कर लेते हैं केतु पहले भाव में हो, इससे पांचमा भाव भाव ही पांचमा ही बनेगा जब केतु पहले भाम में हो तो एक चीज देखिए सबसे पहले कि जहां जातर का जन्म हुआ है उसके जन्म का घर अगर उसने बोश शोड़ दिया उसके माता पिता ने शोड़ दिया तो केतु को शुब मार लेना चाहिए अगर जहां उसका जन्म हुआ उस घर के आफपास की तरक्टी रुक गई तरक्टी नहीं हुई जहां उसका जिस घर में जन्म हुआ वो घर उसके जन्म के बाद बिरान सा हो गया बहां कुछ रहता नहीं है तो केतु को अस्तीव शुब का रख बहुत ही शुब मार लेना चाहिए जिनका केतु पहले बाद में होता है और पांचमी दृष्टी पंचम भाद पर पढ़ती है उनका तरक्ट बितरक करने की शक्ती बहुत अच्छी होती है जो उनकी मेमरी होती है बहुत शार्प होती है जल्दी भूजते नहीं किसी बात को कोई इनका बुरा तरज जाए जा इनका अच्छा तरज जाए उसको भी नहीं जल्दी भूलेंगे बहुत तीशन बुद्धी होती है जिन बच्चों की कुंदली में जिनकी उमर अभी शोटी है केतु लगन में पढ़ा है तो अगर वो थोड़ी सी भी मेहनत करें तो अच्छे से अच्छा कम्पीटेटिव अग्जाम क्लियर कर सकते हैं और कोई अच्छा पद प्राफ़त कर सकते हैं बिजिनस में भी ये कामजाबी दिलवाता है शर्ट क्या है कि जातक किसी के बेकावे में ना आए पहले बाव में केतु हो पंच्छा भाव पर विष्टी पार रही हो तो जातक कई बार भेकावे में आ जाता है और भेकावे में आकर अपनी सभी बाते बातों को पबली कर देता है सभी को बता देता है तो भाई आता नहीं करना अपनी सभी बातें top secret रखनी हैं खास कार अपने शरीर के बारे में सभी बातें अपनी संतान के बारे में सभी बातें प्रोपर्टी कोई ली हो आपने उसकी value एक दाम बहुत बढ़ गई हो वो किसी को नहीं बताना यह सभी बातें आपने top secret लखनी हैं आम तोर पर आपकी संतान talented होगी कोई ना कोई बहुत अच्छा गुन होगा जुरूरत है उनके गुनों को उभारने की अगर उनके गुनों के प्रती हम प्रोपर ध्यान देंगे तो वो एक बहुत अच्छा मुकाम हासिल कर सकेंगे जो आपके बच्चे होंगे वो एक पांच का सबंद बन जाए तो इस तरह के जातक प्रेम सबंद बनाने की कोशिश करते हैं मगर शुब पड़ा हो के तू तो काम जब नहीं होते और इनको बदनामी से बचा लेता है इसके इलावा जितना आपकी शरीरिक शक्ती अच्छी होगी जितने आप सबस्थ होंगे जितनी आपकी सेक्स पॉपर अच्छी होगी उतने ही आप जीवन में अजिक तरक्की करोगे केतू आपको उतना ही अच्छा पल देगा अब आते हैं दूसरे बाब पर दूसरे बाब में केतू पड़ा हो जो जिनकी कुंटली में उससे पांचवाब बाब बनेगा वहीशाटा बाब तो दूसरे भाव में के तु हो तो अचानक ही दिल किया कि लोन लेकर ये कारे कर ले जातक ने लोन ले लिया मगर इनका लोन टाइम पर उतर जाता है चाहे जितना मर्जी बड़ा रिन ले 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 टाइम पर उतर जाएगा शर्त क्या है कि आपने चाहे एक लोन ले रखा हो चाहे दो लोन ले रखे हो मगर उनको सिक्रट रखे दुनिया को ना बता है कि मैंने जहां से भी लोन ले रखा है वहां से भी लोन ले रखा उसको बिलकुल सिक्टर्ट रखे दूसरे भाव में के तू पड़ा हो पंचम प्रिसी शटे भाव पर पार रही हो भाई तो बड़े से बड़े अक्सिडेंट को छोटे अक्सिडेंट में बदलने की शमता रखता आप अनुभब करेंगे कि बड़े से बड़ा अक्सिडेंट होते होते बच गया दुश्मन आपके खिलाफ कितना बड़ा शर्यंतर अचले कितनी बड़ी कौनसी प्रेसिद अचले मगर आपका कुछ नहीं बिगार पाएंगे आप हाथी की मस्त चाल चालते रहेंगे और दुश्मन आपके खिलाफ कौनसी प्रेसिद भी करते रहेंगे और आपसे जलते भी रहेंगे कि इसका कुछ नहीं बिगरता रोगों से लड़ने की शक्ति अच्छी होती है बिमार हो जाएं तो जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं शटे भाव के मालिक की स्थिती भी थोड़ी चेक कर लेनी चाहिए जब हम बिमारी की बात करते हैं इसके इलावा इनमें एक खूबी होती है कि कोट कचारी के मामले ठाने में कोई मामला चला जाएं उसको जे बहुत अच्छे तरीके से हंदल कर लेते हैं इनको पता होता है कि कोट केसिस क्या से लड़ने हैं ठाने में किस तरह बात करनी हैं वो मामले जे बहुत अच्छी तरह से ठान्टर कर लेते हैं इन जात्कों का बिजनस बहुत अच्छा चलेगा भाई नोकरी में कोई प्रॉबलम नहीं आएगी मगर जब तक ये नोकरी की बाते और अपने बिजनस की बाते सिक्रेट नहीं रखते जब ये सभी बाते बाहर बताने लगे कि मेरी नोकरी में आते होता है आते काम करते हैं तो भाई उस समय प्रॉबलम आएगी उस समय बिगन बाता यानी शुरू हो जाएं आपके मुख पर जो आपका चहरा है उस पर कहीं पर भी निशान हो थोड़ा बिलकुल बोल ना हो ओबल शेप में हो तिकोन की शेप में हो जा किसी दूसरी शेप में हो तिल का निशान हो चोट का निशान हो जा भाई बर्थी कोई निशान हो तो अगर इस तरे का निशान हो तो केतू बहुत शुफल देगा अचानक धन लाब करवाएगा धर्वान बनाएगा धन की कोई कमी नहीं हो अब आते हैं भई अगले भाब पर जब कुंडली में के तू तीसरे भाब में हो तो इससे पांचमा भाब बनेगा साहतमा तो रोज मरा का जो काम का जा उसमें उमर के साथ दीरे दीरे तरक्की होती रहेगी हाँ कभी कबार कोई दशा उंकर दशा खराब आ जाती है तो टेंपरेरी तोर पर थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है बीच बीच में नहीं तो उमर के साथ रोज मरा की जो अमदनिया जो कारे उसमें आप तरक्की ही करेंगे से पॉलिटिक्स से अच्छा लाब होगा राजमिती से मगर काम ढंदा आप कैसे करते हो में नौकरी में आपके पास क्या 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 काम करने परते हैं, आपको कई बार कुछ उल्टे सीधे कारे भी करने पर सकते हैं। पॉलिटिक्स में कौन आपके पीछे है अगर आप अपने बिजनस में राजनिती का सहरा लेते हो तो किसके कारण आपको सहरा मिलता है तो ये बातें भून कर भी किसी को नहीं बतानी हो सकें तो अपनी पतनी को भी नहीं बतानी कि मेरे पीशे कोन है बिजनस नोकरी में कैसे कारे करता हूँ इसके इलावा जो मेरे भाई गाउं में राते हैं वो अपनी खेती भारी की जो भूमिया उसको बढ़ाते जाएं कोशिश करें कि जितनी बढ़ा सके उतरी उसको बढ़ा लें तो जितनी आपकी खेती की भूमी बढ़ेगी उतना आपका खेतू शुब होता जाएगा आपको शुब फल देता रहेगा सांजेदारी में काम आपका अच्छा चलेगा मगर अपने पार्टर से जिससे आपकी सांजेदारी या उससे टूदाप पॉाइंट बात करें गरेलू कोई बात ना करें, पर्सनल कोई बात ना करें, बच्चों की कोई बात ना करें कभी एमोशनल हो जाएं तो अपने पार्टर के पास बेठे ही ना क्योंकि एमोशनल होगे उसको दस बाते बताओगे नहीं तो भाई अगर उसको आपने अपनी पर्सनल बाते बता दी तो वो आपको दोखा देगा जे पक्की बात है पती अपनी पत्नी से पत्नी अपने पत्नी से इमांदा रहे मगर एक बात देखी गई है जिनके तीसरे बाव में केतु होते हैं और उससे पार्चवा बाव साथवा बनता है पती और पत्नी इमोशनल होकर अपने पुराने प्रेम सबंद अपने पार्टरिनर को बता देते हैं कई बार कि जी मेरे तो उसके साथ सबंद थे कई बार इमोशनल हो जाते हैं ना जब मूड बहुत अच्छा होता है तो बता देते हैं मगर पूरी उमर भर इस शोटी सी गलती के कारण आपको पश्ताना पर सकता है भाई तो जिनके तीसरे गार में केतु है उनको मैं खास तोर पर कहना चाहता हूँ कि इस बात का खास ख्यार रखें कि पास्ट में जो हो गया उस पर मिट्टी डालें और बिल्कुल किसी को उसके बारे में ना बताएं किसी पर कोट केस करना हो मुकदमा करना हो तो उसको पहले इसकी बार्णिंग बिल्कुल ना दे कि मैं तेरे पर कोट केस करूँगा मुकदमा करूँगा अचानक ही मुकदमा कर दे जब उसको समण मिले तब ही पता चले कि मुझे पर मुकदमा हो गया तो आपको मुकदमे में सफलता मिलेगी इसके इलावा जीवन में बिकलांग लोगों की जिनक्या कोई शरीर का अंग कटा हुआ है जा भाई बर्थ कोई प्रॉबलम है अपांग है इस तरह की लोगों की मदद करना आपके लिए बहुत लावकारी होगी एक बात मैं और कहना जाता हूँ सुनने में थोड़ी आपको कड़वी लग सकती है मगर अनभव में आसा ही देखने में आया है कि अगर कभी मिस्कैरिज हो जाए जा अबोर्शन करवाना पड़े जिनके पुर्षों के तीसरे भाव में केत हुआ है और पांचमा भाव सातमा बानता है तो भाई जे आपके लिए शुब है किसे अच्छे के लिए ही जे कारे हुआ है इस बात को मन पर लगाने की बिल्कुल जुरूरत नहीं है अब अगले भाव पर चलते हैं अगर भाई चोथे भाव में केतु पड़ा हो तो इससे जो पांचमा भाव बनेगा वो बनेगा आठमा तो जिन इस्त्रियों के जिन मेरी भेहनों के शाती जास्तनों पर कोई निशान है जिनके चोथे भाव में केतु है चाहे तिल का निशान है चाहे किसी चोट बगारा का निशान है चाहे भाई बरस कोई निशान है तो भाई ये आपके लिए बहुत शुब है आपकी संतान के लिए भी बहुत शुब है इसके इलावा जिनके चोसेगर में केतु हो परिवार के सदस्थे को अपने इंकम के सोर्स के बारे में पूरी जानकारी कवी न दे आपके पास कहां कहां से पैसे आते हैं अपने परिवार के लोगों को बिल्कुल इसके बारे में जहां तक हो सके ना बताए एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, आप कहेंगे कि सर क्यासी बाते कर रहे हैं, मगर इसका आपको बहुत फाइदा होगा, चोथे बाब में केतु हो, और पंचम द्रिष्टी आश्टम बाब पर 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 रही हो, तो भाई जहां तक हो सके, अपने ओफिस का जो सही अड्रेस सा है, बहुत कम लोगों को बताएं, अधिकतार लोगों को खाथ तोर पर अपने रिष्टेदारों को, अपने ओफिस का अड के लिए प्रॉब्लम क्रेट कर सकते हैं, जब उनसे अनवन होगी आपकी, बसीयत से आपको कितरा लाब हुआ है, इंशोरेंस कहां कहां करवा रखा है, किस इंशोरेंस से लाब हुआ है, ये बाते किसी को नहीं बतानी, जीवर में अचानक दनलाब हो जाए, तो तुरंत उ उसको इन्वेस्ट कर दे, अगर ढोल पीटने लाग जे ना, तो आपके पास भाई कुछ नहीं बचेगा, दुनिया ही ले जाएगी, इसके इलाबा एक और बात देखने में आई या, कि जिनके चोथे बाव में केतु होता है, अगर उनके घर में पक्षी आते हों, जा पक्षी अपना नेस्ट बनाते हों, गोसला बनाते हों, जा कई बार खुद कुछ लोगों को पक्षी पालने का शोक होता है, तो घर में पक्षी का होना, के तु शुब की निशानी है, घर में पक्षी मों की चहर पहल उनकी अवाज सुबह जब वो बोलेंगे, इससे आपके घर में पोजिटिव नर्जी आएगी, और आपके घर में सुख सुविदाओं में बृद्धी होगी, यह आपके लिए एक अच्छा ताहिन है, इसके लाबा आपके पास बहुत गुन होंगे, बहुत गुनवान वेत्ती होंगे, आसी शांती बहुत होगी काम करने की, मगर अपने काम करने का धंग, अपने जो गुना है, जुनीक गुना है, वो किसी दूसरे को जल्दी जल्दी ना दें, बरना जिसको दोगे, वही आपको आपके जीवन में नीमा जानी नीचा दिखाने की कोशिश करेगा, बजुर्गों का शीरवाद लेते रहें, और कुल प्रोहित का शीरवाद लेते रहें, जे आपके लिए भाग्यकारी सिद्ध होगा, आगे चलते हैं पंचम भाव पर, पंचम भाव में केतू हो, तो वही पांच में से पांच माव बनेगा नमा भाव, जहाएं एक लिख लिए दा, एक, दो, तीन, चै, पांच, पंचम से पंचम बनेगा, नमा भाव, तो ऐसा देखने में आया है, जिनके पंचमें भाव में केतू होता है, अगर दो भावी और तीन मामे हों उनके, जहाएं तीन भावी और दो मामे हों, एक तो जे कनिशन होगी, दूसरी कनिशन, रीड की हद्जी के पास कोई बड़े तिलका निशान हो, जब पेट के उपर कोई बड़े तिलका निशान हो, तो भावी केतू आपके लिए बहुत शुब होगा, आपके जीवन में प्रतेख कारे में आने वाले बिगन बाधाओं को नश्ट करने वाला होगा, इसके इलावा जिनके पंचमभा में केतू हो, आपने जो भी कारे करना हो, जब तक वो पूरा न हो जाए, उसको टोप सिक्रट रखें, तो इश्वर की किर्पा से देर सवेर वो कारे पूरा हो जाएगा, अगर पहले ही सब को बताने लग गए, तो कोई न कोई प्रॉबलम क्रेट करेगा बंदा, आप क्या जो सब से क्रीब ही होगा, जिसे के बारे में आप सोच भी नहीं सकेंगे, कि ये मेरे लिए प्रॉबलम क्रेट कर सकता है, वही आपके लिए प्रॉबलम क्रेट करेगा, अगर आपने पहले ये बात बतानी चुरू करती, धर्म के मामले में आप क्या करते हो, क्या पाठ करते हो, क्या पूजा करते हो, किस देवी देपता को मानते हो, कब उधारमिक स्थान पर जाते हो, मंदिर उख जाते हो, गुर्दवार साब जाते हो, चर्च में जाते हो, मस्जिद में जाते हो, कहां जाते हो, क्या दान करते इसका knowledge सिरफ आपके दिल को ही होनी चाहिए आपके दिमाग को भी नहीं पता होना चाहिए अगर दिमाग को पता होगा तो दूसरों को पताएंगे आप जहां दानमिक स्थान पर आप जाते हो जो पाट पुजा करते हो कर ली और भूल के जनब भूमी से दूर जाने का प्लान हो तो अच्छा प्लान है कामजाब भी मिलेगी मगर जब तक बहां जाकर पूरी तरह से सेट नहीं हो जाते किसी को नहीं पताना कि मैं अपनी जनब भूमी से दूर बस रहूं इसके इलावा पंचंब में केतु आपके ओपजीट सेक्स के मित्र है पूर्ष है तो इस्तरी इस्तरी है तो पूर्ष उनको कभी असली बात नहीं बतानी आपने जीवन की सबी बाते गल्ट बतानी आए सबी बाते उल्टी बतानी आए नहीं तो आपके लिए ये दिक्कत क्रियेट करेंगे जीवर में जिनके पंचबाम में टेतु हो अगर कुट्टा इनको काट ले तो समझ लीजिए कि पिछले जनम में जो हमने बुरे करम किये थे उसका काफी हाद तक कैंसल होगे वो करम वो काफी हाद तक खतम होगे अब अगले भाब पर चलते हैं छटे भाब पर छटे भाब में के तु हो तब इससे पांचबाम बनेगा दसमाजाद जब आपको नोकरी मिले रोजगार मिले जोईन कर लीजिए शिरफ आपके घड़के से दस्तियों को ही पता होना चाहिए प्रोस्टी को भी पता नहीं होना चाहिए कि आपको नोकरी मिलगी तो बहुत रक्की करेंगे आप बिजनेस स्टार्ट करना है अगर ऐसा बिजनेस है कि मार्किट में कोई दुकान बगारा करनी है तो तो जब आप अपनिंग करोगे सिर्फ साथ के जो दुकान दा रहा है जब वो लोग जो आपके ग्राक बनेंगे उनको ही इनिविटेशन दीजिए मित्रों को, रिष्टेदारों को इदर उदर के लोगों को बताने की बिलकुल जुरूरत नहीं है तो आपका बिजनेस भाई इश्वर की क्रिपा से अच्छा चलेगा अगर आपको पेट के रोगा का वैसे तो कोई भी रोगा किसी को नहीं बताना खाश तोर पर अगर पेट के रोगा तो उसका ढोला पीटे आप किसी स्टेज पर जाकर मजांक का पत्र बनोगे जिस बड़े व्यक्ति से आपके रिलेशन है राजमीती में जा ओफिस में बिलकुल सिक्रट रखे इस बात को एक चीज का और दियार रखे कि जब उसके रूम में भी अंटर करना हो ना तो चारो तरफ देख लें कि आपको कोई देखना रहा हो बिलकुल सिक्रट काम करना जिये वगा आपकी स्टेटर्जी क्या है ओफिस में किसी का अगर नुक्सान भी किया है तो इस बात को भी आपने किसी को नहीं बताना है कि आप किस स्टेटर्जी पर काम करते हो राजनीती में काफी तरक्शी करते हैं लोग शर्टे केतु हो और पांच में द्रिष्टी दसंबापर पर रही हो शर्ट जे है कि राजनीती में डिंगे नहीं मालनी बहुत सरल होकर चलना है राजनीती में और जो आपका साथ शोड कर चला गया उसको जाने दे चाहिए आपको लगेगी बहुत नुकसान हो जाएगा मेरा कोई नुकसान नहीं होगा आपको जो जा रहा है उसको जाने दे मों माना रखे उससे इसके इलावा अगर लोल लेगा हो कहीं से दिन लिया हो तो उसको बिलकुल सिक्रेट रखे चाहे दो-चार चिस्ते ना भी भरी जाए जुर्माना पढ़ जाए आपके उपर मगर उसको सिक्रट रखे और भाई एक बात और देखने में आई या जिनकी कुंडली में शटे बाव में केतु पढ़ा होता है उनकी संतान देखने में जितनी भोली बाली होगी साथ में भाब पर सब्तम केतु हो तो भई इससे पंचंबाब बनेगा ज्यानमा तो आमधनी के स्रोतों के बारे में कि मुझे कहन से आमधनी हो रही आपनी जिंदगी में साइट बिजिनस के बारे में आमधनी से मुझे जाद आया कि जो मेरे भाई जूट्यूब पर वीडियो बगारा डालते हैं वो किसी को प्रेशराई करकर अपना चैनल सब्सक्राइब ना करवाई बिल्कुल सिक्रेट रखे जिससे को आपका चैनल अच्छा लगेगा वो कर देगा जानी कि अपनी हर बार सिक्रेट रखनी है किस किस से पार्ट्रेशिप आपकी किसी को नहीं बताना आपकी लाइफ में कई उपर्चुनिटी जाएगी उपर उठने के लिए कई बार आपका जीवन आपको चैन्स देगा उपर उठने के लिए जब तक आप उस चैन्स को पूरी तरह अवेल ना कर ले सफर ना हो जाए उसमें तब तक आपने किसी को नहीं बताना कि मुझे जे चैन्स मिला है किसी रिष्टेदार ने बिजनस में आपकी मदद कियो प्यासों से आपकी मदद कियो जा वाइदा किया हो कि मैं आपकी मदद करूँगा तो ये बात सिक्रट रखनी है तो रिष्टेदार जो मदद करेगा वो आपको अच्छी फलेगी और आपके बहुत काम आएगी आपकी जो मित्र मंदली है जो सोशल सर्थ करना है बहुत अच्छा होगा एक से अधिक ग्रुप भी हो सकते है जानी कोई स्कूल टाइम का हो गया कोई आगे नोकरी में बनगे बिजिनस में बनगे लेकिन एक मित्र की बात दूसरे मित्र को कभी नहीं बतानी बिल्कुल गोपनी रखनी है कोई भी एर्वेस्टमेंट करनी है आमदनी बढ़ाने के लिए निया कार कारे करना है तो कीजिए शौंक से कीजिए लेकिन जो इनमें इन्वोल्व हैं उनको ही इसके बारे में पता होना चाहिए तो आपका कारे बहुत अच्छा चलेगा एक चीज़ और है यह भी देखने में आया है कि जा तक के जितने साले साली आ होती है अगर उत्रे ही उसके बच्चे हो जा इसकी कमर पर तिल का निशान हो इन दोनों में से कोई भी एक कंडिशन पूरी हो रही हो जितने साले साली हो उत्रे बच्चे हो जा कमर पर तिल का निशान हो चोट का निशान हो बाई बर्स कोई निशान हो तो रोज मरा की आमदिनी के लिए बहुत शुपसक केता जे के तू शुपफाल देने वाला होगा अब आते हैं अस्टमभाब पर अस्टमभाब में के तू हो तो वह पांच माबाब बनेगा बार माबाब तो आपके जो विदेश से सिवाफ सबंद हैं आपके जो रिष्टेदर विदेश रहते हैं जा आपके बच्चे विदेश गय हुए हैं वहाँ से आपकी मदद कर रहे हैं इसके बारे में आपको किसी ने नहीं बताना हो कई बारे आपको होता ना कि बेटा विदेश गया है वहाँ अच्छा सेट हो गया वहाँ जाकर आपको डॉलर बेज रहा है पॉन बेज रहा है तो आप अपनी मित्रों को बता रहे हो कि जी मेरे बेटे ने वहाँ गया है वहाँ से मुझे इतने डॉलर बेज दिये मेरे लिए तो इतना मेंगा मुवाइल लेकर आया इन बातों को टोप सिक्रेट रखे खुद विदेश जाना हो तो जब तक विदेश जाकर आप सैट नहीं हो जाते तब तक किसी को नहीं पताना कि मैं विदेश चला गया सिर्फ जो आपके बिलकुल नजदीक हो जिनको पताना ही पढ़ेगा उनको ही पताना चाहिए कमर से चार इंच नीचे तक कोई निशान हो जयानी की कमर से लेकर जांग तक कोई निशान हो तो शुब केतू की निशानी है ससुरार से कोई लाव हो जाए धन का लाव हो जाए प्रोपर्टी का लाव हो जाए तो गुप्त रखे और उस लाव को तुरंत इद्वेस्ट कर दे क्रिशिक की मिर्टियों के बाद जा किसी ने बसीयत में आपके नाम पर कोई धन लिख दिया हो प्रोपर्टी लिख दियो तो उसको अपने बिजनस में लगाए जानी की किसी के मोत के बाद मिला हुआ धन अपने बिजनस में लगाए अगर नोकरी करते हो तो उसको इन्वेस्ट करते तो वो आपको अच्छा लाव देगा आपके पास काफी गुन होंगे गुप्त गुन भी होंगे गुप्त सबंद भी आपके होंगे गुप्त नोलज होगी कई शेत्रों के बार में आपको इसका ज्यान किसी को न दे बरना आपकी टोपी आपको ही पहनाएगा वो बंदा और आपको ही जूज करेगा अगले करके आते हैं नवम भाब में नवम भाब में केतु हो भाई तो इससे पांचवा भाब मनेगा दूसरा तो ज्ञांग से लेकर गुट्नों के उपनी भाग तक कोई निशान हो तिल का निशान हो चोट का निशान हो बाई बर्त को इनिशान हो तो जहां केतु को शुब मान लिया जाएगा नवम भाब में विदेश जाने की प्लानिक तब तक गुपते रखे जब तक आप बहां जाकर अच्छी कमाईना कर लो पूरी तरह से सेट न हो जाओ कई वायासा देखा गया है कि नवमा में केतु हो अशुब प्रभाब में आ जाए तो बिदेश जाने के चक्कर में जातर का धन डूब जाता है प्राबलम आ जाती है कोई ठगी लगा जाता है तो अगर इस तरह की सिच्वेशन बन जाए इश्वर ना करे आपके साथ तो कम से कम देट साल तक उसके बाद बिदेश जाने की ट्राई नहीं करनी और दो रंग का जो कुटा होता है ब्लाट एंड वाइट मिल जाए तो बहुत अच्छा है उसकी सेवा करते रहा है इसके इलावा नवमा में केतु हो आपकी बहाचा जितनी मद्र होगी आपकी बादी जितनी बिनमर होगी उतना ही आपका भागे साथ देगा आपके श्रील में अगर कोई अलर्जिक का रोग है जाओ कोई दूसरा ऐसा रोग है जैसे फुलगारी का है आज चोटा मोटा कोई इस तरह करोगा तो बिलकुल किसी को ना बताए बिलकुल सिक्रेट रखे इसको जितनी आपकी समाज में हैसित है ठीक है अच्छी है उसको बढ़ाने के लिए दिंगे मत मारे बढ़ना समाज में आपकी रेपूडेशन कम होगी जिसका लोगरान में आपको नुकसान होगा पितार की आध्या का पालन करने से के तु आपको शुपल देगा अगर लगे कि मेरी बढ़नामी हो रही है कई बार इस तरह की दशांतर दशा में चल रही होती है जीवन में समय आता है कि बिना बार की बढ़नामी हो जाती है कोई गल्त कारे करते हैं हम नहीं है जीवन में फिर भी बढ़नामी हो जाती है पता ही नहीं चलता की क्यों हो रही है तो अगर इस तरह का काम हो रहा हो जीवन में तो भाई सोना दारण कर ले सोना धारण करना आपके लिए शुब रहेगा अब आते हैं दसम बाब में अगर दसमे बाब में के तु पड़ाओ तो इससे जब पाजमा बाब बनेगा वो दूसरा बनेगा तो दिवसाय का बाब होता है दसमा दूसरा बाब धन्द का होता है दवसाई और धान का सबंद बान गया तो भाई एक चीज मेरी नोट कर ले अगर दसमभाब में केतू हो जितना क्रेक्टर अच्छा रखोगे जितना चार्ज केलन अच्छा रखोगे उतनी ही अधिक प्रसिद्धी होगी समाज में आपकी उतना मांतमान उम्दा होगा उतना अच्छा पाद होगा उतनी अच्छी प्रतिष्टा होगी बड़े बड़े खिलावियों की कुंडली में केतू दसमें बाम में होता है और उसकी पाचमी द्रिष्टी दूसरे बाम में परती है जब तक उनका क्रेक्टर अच्छा राता है तरक्की करते हैं जिस दिन से क्रेक्टर खराब हो गया समझ लीजिए उनका डाउनफाल शुरू हो गया परिवार के सदस्यों को कुटूम के लोगों को जा तक हो सके उनसे सभी बाते गुप्त रखे अपने बारे में बिल्कुल ना बताए गुट्रों से लेकर दास इंच नीचे तक जा गुट्रा खतम हो रहा हो वहार से दासन इंच नीचे तक कोई निशान हो तिल्का हो चोटका हो जब आई बर्स हो जितना बड़ा हो उत्रा ही अच्छा है कोई निशान हो तो दसमें बाहर में के तू अच्छा फल देगा राजनीती में बहुत लाब देगा जा राजनीती के साहता से आपके कई कारे सफल होंगे बिजनर्स से आप दान क्या से कमाते हो नोकरी से दान क्या से कमाते हो कई बार इदर उदर की कमाई करनी पड़ती है कुछ धंदे ऐसे होते है नोकरी कई बार इस तरह की होती है कि भाई थोड़ा बहुत करना पड़ता तो 80 बाते बिल्कुल गुप्त रखे पीता से जो लाप मिले आपको उसके बारे में अपने Real Brothers and Sisters को भी नहीं बताना अपने सखे बाई व्यानों को भी नहीं बताना अब आते हैं ग्यानमे बाब पर ग्यानमे बाब में केतु हो तो भई उससे पाँचमा बाव कौन सा बनेगा? तीसरा जब ग्यार्मे बाव में केतु हो और उससे पाँचमा बाव तीसरा बनता हो तो जे केतु का बहुत अच्छा कंबिनेशन है बहुत अच्छा सबंद है आमदनी की कोई प्रावलम नहीं होगी धान के प्रापती से धान बड़ेगा, यानी धानी धान को कीचेगा, धान से जाज की बृद्दी होगी, दान से प्रसिद्धी की बृद्दी होगी, इसके इलावा, कई बार कोई ये शुब घत्रा घत्रियाती चीवन में, कोई खराब समय चलता तो भूल जाए उसको अतीत पर मिट्टी डाले चाहे कितरा अच्छा था चाहे कितरा बुड़ा था रात गई तो बात गई इसके इलावा मकान की सुन्दर्था को दिखना बढ़ाएं जितना सिंपल आपका मकान होगा उतनी ही सुखी आपकी जिंदगी होगी और जब आप निया मकान बनाएं जब तक पूरा बनना जाएं जाएं मकान ज़र जब तक मकान खरीद ना ले किसी से कोई ज़्यादा सला वगएरा ना करे जो आपको अच्छा लगता हो व्यासे बना ले मकान एक बार मकान बन गया फिर जो आपके घर आता है हमारी आदत होती है कि देखिए जी यह हमारा बासरूम है हमने जे इस कंपनी के टैपस लगवाई है इस कंपनी की टैर्स लगवाई है सारा मकान दखाते हैं आप कि जाते हैं आपने कोई बहुत बड़ा आथा बिल्डिंग बना ली हो कि जुनी को सभी के मकान अच्छे होते हैं वही एक ते एक परे होते हैं किसी को दखाने की जुरूरत नहीं है अपना मकान जाता है अपने मकान बना लिया अच्छा है अगर कोई जाड़ा इस्षिस्ट करे औरतों को दिकात होती है कि जी हमें अपना मकान दखा दीजिए तो फॉर्मर से तरिके से दखा दीजिए एक चक्कर निकलवा दीजिए जाड़ा आगा उन मीन मेक में दिखाईए तो जी आपके लिए प्रॉबलम क्रेट करेगा जिन बेहनों की आखों की पल के सुन्दर है वो उसको और सुन्दर बनाने की कोशिच ना करें कोई मेक अप ना करें तो इससे उनको केतू बहुत अच्छा पल देगा अपने एक मित्तर की बात दूसरे मित्तर को ना बताए नहीं तो मित्तरों में तो लडाई होगी ही होगी बीच में आप फसोगे आपकी रापूटेशन भी खराब होगी और एक बात मैंने देखिया कि ग्यार में भाब में केतू हो और उसका थोड़ा सा भी शुपर भाब पर जाए तो जातक मित्तरों के साथ मिलकर कोई ना कोई अन्यातिक कारे करना शुरू कर देता है कोई ना कोई इलीगल कारे करना शुरू कर देता है और उसका मित्र ही उसको फसा देता है एक दिन तो भाई ऐसा नहीं करना मित्र के साथ मिलकर कभी कोई अन्यातिक कारे अन्यातिक क्या कोई कारे कर नहीं नहीं मित्र के साथ मिलकर आप अपने लाबर पर कोई भी कारे करो ठीका मित्र के साथ मिलकर कोई काले नहीं करना अब एक भावर आजिया उस पर चल्चा कर लेते हैं बारमा भाव बार में से पंच्य भाव बने का चोथा तो भई एक चीज देखिया मैंने फिर आप कहेंगे कि सड़ क्यासी बाते करने लग गे अब भाव में आता है कि जिनके बार में भाव में केतू होता है अगर उनके पाव में कोई चोट लग जाती है पैर में कोई चोट लग जाती है तो इनके लिए शुब है पैर में कोई चोट लग गई उसके बाद इनकी तरक्की शुरू होनी हो जाती है त्रक्की करने लग आते हैं जा प्यार पर जनम से ही कोई निशान हो तिल का निशान हो जा वाइबर्स कोई निशान हो अगर चोट लग गई हो तो चोट का निशान हो तो पढ़ जाएगा वो इनको उत्तमफल देगा इसके इलावा मकान के बारे में आपने खास क्यार रखना कि जब आप मकान बनाए तो अधिक से अधिक अपनी पत्री से सला कर ले और किसी से कोई सला करने की जिरूरत नहीं है आप खुद देखे कि किस जगा पर आपको मकान आपके लिए सुकारी देगा अच्छा देगा खुद डिसाइड करे वहां मकान बना ले जा पुराना मकान खरीज ले वो भी आपके लिए अच्छा देगा अगर बार में बार में के तु पढ़ा हो इसके इलावा कोई बार खरीजना हो कार खरीदनी हो बाई को बगरा खरीदना हो तो जो आपको अच्छा लगता हो ले ले गाटा नहीं पड़ेगा भई आपको जो पसंदों चीज आपको ले ले किसी से जादा स्लाह करने की जुरूरत नहीं है नेट पर सर्च करने लग जाते हैं लोग इस कार की अबरेज कितनी है इसकी कितनी है कंपेर कर ले आपको बिलकूल नहीं करना जो अच्छा लगता है ले लीजी आप जितनी जद्धी प्यत्रिक संपर्ति आपको मिलेगी उत्रही केतु शुब माना जाएगा उत्रही जिंद्धी आपकी सुख पूर्वक कटेगी फोरन टूर्स चाहे गूमने के लिए ही आप विदेश चले जाओ आपके भाद्धे को बढ़ाने वाले होगे के तु बार में घर में हो आपका जो ताया है आपकी मदद ना करता हो आपसे ब्यार की भावना रखता हो तो ये भी आपके लिए भाई अच्छी बाता इससे भी केतु शूप फ़ल भी देगा केतु के शूप फ़लों को नश्ट करने वारा होगा अगर आपका ताया आपसे ब्यार की भावना रखता हो अगर आपको मकान बदलने पढ़ने हो अधिक बदलने पढ़ने हो तो जे भी अच्छे के लिए ही होंगे बदलते रहे इसके इलावा कि तू बार में बार में हो तो साथ साथ की उमर के बाद जितना अच्छे काम आप कर सकते हो बिमारों की सेवा बिमारों को दवाई लेकर दे देना होस्पिटल चले जाए कभी कबार मरीजों के खाने पीने का परबंद कर दीजिए जा मरीजों के जो रिष्टेदार है खास्टोर पर जो जुरूरत मन्दा है जिनको जुरूरत है खाने पीने की उनके खाने पीने का परबंद कर दीजिए तो इससे भी केतू आपको अच्छा फाल देगा तो भाई यह तो मेरा वीडियो था कि जिस भाव में केतु होता है उससे पंचम भाव के सबंदित जो बस्तु आयोती है उनको आप टॉप सिक्रेट रखिए किसी को ना बताएं तो केतु आपको शुप फाल देगा एक कीजी मैं और कहना चाहता हूँ कि केतु के फाल में थोड़ा बिगन आ सकता है तो वो भी अच्छे के लिए आता फाल में शुपता भालती है लेकिन अगर बिगन आए थोड़ा सा तो गवराने की जुरुरत नहीं है केतु अच्छा फाल देगा और जो इससे पंचम भाव होता है जैसे ब्रस्पती की पंचम दृष्टी को हम अमरित मानते हैं केतु की पंचम दृष्टी भी अच्छा फाली देती है आपने अपने इतना कीमती समय निकाल कर जे मेरा वीडियो देखा मैं तया दिन से आपका आवारी हूँ ठैंस है लो